दोसों चौले की फली या चौलाई की फली क्या नहीं कर सकती आपके हल्थ के लिए? मतलब आयरुवेद में चौले की फली के लिए ऐसे ऐसे फायदे लिखे हैं आपके हल्थ के लिए कि जिनको अगर आप जान लेंगे तो रोजाना चौले की फली जरूर खाएंगे वो इस सारे फायदे आज मैं आपको चॉलाई की फली के बता रहा हूँ या चॉले की फली के बता रहा हूँ तो यह जो चॉले की फली होती है इसको black-eyed bean भी कहते हैं इंग्लीश में तो सबसे पहली बात तो हमारा heart जो होता है मारे दिल को बहुत मजबूत करती है कोरोन के बाद में अब सब जानते हैं कि heart जो है बहुत कमजोर होता है आदमी का तो heart के लिए बहुत कमाल की चीज़ है चौले की फली ऐसा लिखावा है अरुविद में यह क्या करते है कि आपकी जो वसा होती है चर्बी होती है अंदर जो cholesterol जम जाता है उसको यह कम कर देती है चौले की फली और इससे आपका high BP जो रहने लग जाता है वो high BP भी नॉर्मल है जाता है घचते है ऐसा बढ़िया काम करती है चौले की फली और जो heart की muscles होती है उनको बहुत मजबूती है उसके अंदर चौले की फली के अंदब और जो खून की नलियां होती हैं उनको भी यह बहुत ज़्यदा मजबूती दे देती है और flexibility बढ़ाती है उनकी जिससे के मारा BP normal range लग जाता है और heart पे जोर नहीं पड़ता जिससे मारा heart जो है बहुत ज़्यदा मजबूत हो जाता है और जो heart की beat होती है heart की जो धड़कन चलती हुए एक pattern में चलनी चाहिए लगातार लगातार और उस pattern को heart beat के pattern को यह बना करके रखती है जितना normal होना चाहिए उतना बना करके रखती है अनियमित नहीं होने देती तो ऐसे गर किसी भी तरह की समस्य है heart की किसी को है आपको है modern medical science में जब रिशर्च की चॉले की फली ली पे यह पाया कि इसमें fibre बहुत अच्छी मातरा में होता है 土 nationalism और magnesium बहुत अच्छी मातरा में होता है vitamin C और vitamin E भी बहुत अच्छी मातरा में होता है यह इतना बड़ा combination है इस चॉले की फली के अंदर इन सब चीजों का जिसके कारण ये हार्ट के लिए बहुत ही कमाल की चीज़ है, बहुत ही स्वास्थिफ़दक है, इसलिए जरूर आपको खानीचीए, अब सवाली आते हैं कि कैसे खाएं, जाके हमारा हार्ट सही रहें चॉले की फली को कैसे सकते हैं और इसका जूस बना करके भी सकते हैं इन दूनों तरीकों से अगर आप काम में लेंगे चौले की पली को खाएंगे तो आपका हार जो है बहुत ज़्यदा मजबूत हो जाएगा अगला जो फायदा है इसका आँखों के लिए आप जानते हैं आजकल स्क्रीन टाइम बहुत ज़्यदा बढ़ गया है स्क्रीन टाइम बढ़ने से मोबाइल टीवी पर स्क्रीन टाइम बढ़ने से हमरे जो देखने की आइसाइट है वो कमज़ोर हो गई है वीजन लॉज होने लग गया है आखें बहुत जल्दी ठक जाती है और रेटिना जो होता है वो तो सही दिखाई देता है तो उसको भी चॉले के फली सही करती है इतने बड़िया काम करती है आइस के लिए आखों के लिए तो जरूर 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 खानी चाहिए वरेट के साब से और जब मॉडरन मेडिकल साइंस ने रिसर्च की तो क्या पाया आप सुनिए कि इ इसलिए जरूरथाएं चौले की फली को पोटेशं मी ब्र भूद म बहुत अच्छा है, आप कैसे खाएं इसको आँखों के लिए, तो चोले की फली को कच्चा खाना चीए, कच्चा इसको दो करके आप वैसे ही चबा-चबा के खा लीजिए, तो आपकी आखें जो हैं, वो बहुत अच्छी रहने लग जाएंगी, आई साइट बढ़ जाएगी आपकी इस छोटे से प्रयोग से चोले की फली के, अगला जो फ लंबाई बढ़ाती है, ग्रोथ बढ़ाती है उनकी, इसलिए बच्चों को भी जरूर खानी चीज़े हैं, चोले की फली, मौडरन मेडिकल साइंस में ये कहा कि इसमें कैल्शियम भरपूर होता है, वीटामिन के जो बहुत कम चीज़ों मिलता है, वो सारी चीज़ें आपक सकते हैं, सलाद में इसको कह सकते हैं, किसी भी तरह से खाएंगे, तो आपकी हड्डियों को ये बहुत ज़्यदा मजबूत बना दे गई चोले की फली, अब जिनको डायबिटीज की समस्य है, क्या उनको खानी चाहिए, विल्कुल खानी चाहिए, शूगर के लिए क्या कहत होते हैं, जैसे कि हार्ट की समस्य हो जाती है, लीवर की समस्य हो जाती है, किटनी की समस्य हो जाती है, आखों की समस्य हो जाती है, वेट की समस्य हो जाती है, वजन कम हो जाता है, इन सारी समस्याओं को सही करती है, ये चॉले की फली, तो जिनकी भी शूगर 200, 300, 300, 400, 400, 400, तो वो सब लोग अगर इस चॉले की फली को खाते हैं तो बहुत जल्दी उनकी शूगर बलड के अंदर कंट्रोल रहने लग जाती है, modern medical science ने जब study की है, इसके उपर तो यह पाये कि इसके अंदर fiber बहुत अच्छी मातरा में होता है, vitamins होते हैं और antioxidants होते हैं जो कि आपकी sugar की समस्या को बहुत जल्दी control करते हैं और reverse करने में बहुत अच्छी मदद करते हैं, अब इसको काम में कैसे लेना है आपको जरा सुल लीजे, sugar के लिए आप चॉले की फली का juice बना के पिए और या फिर चॉले की फली की सबजी बना करके खाएं, तो यह आपको यह सारे फायदे, diabetes के लिए मिल जाएंगे, रोज और पेट भरा रहने से क्या होता है कि हम ज्यादा ओवर इटिंग नहीं करते हैं, तुमारे वज़न नौर्मल बना रहता है, और कम हो जाता है, मेटाबूलिजम को यह सही करता है, वसा को कम करता है, जलतत्व इसके अंदर बहुत जादा अच्छी मात्रा में होता है, और उ vitamins, minerals और antioxidant ये भर पूरे fiber और पानी इसमें खूब है इस सब पाया उन्होंने तो इसलिए चोले की फली को जुरूर खाया और मोटा पा भी मैंने बताया था sugar वालों का मोटा भी समझ से होती है तो ये कम भी करता है और इसको balance कर देता है मोटा पे को normal level पे लिया आता है या फिर इसको juice बना करके इसका पी है चोले की फली गा तो आप देखेंगे कि आपका मोटा पा बहुत तेजी से कम हो जाएगा stress आज की तारिक में stress बहुत ज़्यादा बढ़ गया है लोगों को तो stress को भी कम करती है ये चोले की फली tension अगर किसी बात की हो जाती तो उसको कम करती है depression आजाता है अगर तो उसको सही करती है अनिद्धा रोग हो जाता है नीद नी आती है सोसे रहते हैं रात बर तो उसको ये कम करती है memory को बढ़ाती है और mood को अच्छा कर देती है change करके इतने बड़िया काम करती है चोले की फली क्यों? क्योंकि magnesium होता है इसके अंदर modern medical sciences है का magnesium होता है potassium होता है B6 vitamin होता है folate होता है और magnesium और potassium का एक combination होता है इसके अंदर खास जो कि चोले की फली को यह सारी ताकत देता है कि आपकी सारी stress को खतम कर देती है इसलिए जरूर खाएं कैसे काना है आप इसको कच्छा खाएं चोले की फली को और या फिर इसका juice बना करके पिएं तो आपकी stress की समस्या भी दूर हो जाएगी immunity सबसे अच्छी बात immunity की भी है इसकी immunity बढ़ाती है हमारी body की रोग प्रतिरोग शम्ता को बढ़ाती है iron इसके अंदर बहुत होता है हमारे oxygen को भी बढ़ाता है शरीर में सूक्ष मात्रा पत्व इसमें खूब अच्छी मात्रा में होते है ऐसा इर्वेत कहता है इसलिए चॉले की फली को जरूर खाना चीज से हमारी immunity बढ़ती है और modern medical science ने क्या आगा कि vitamin C इसमें बरपूर होता antioxidant होता है iron होता है, zinc होता है, folate होता है ये सारी चीजें हमारी immunity को बहुत अच्छे तरीके से बढ़ाती है तो आप चैस को कच्चा खाएं, चैस का juice बना के पीएं और चैस की सबजी बना करके खाएं आप चॉले की फले की तो ये आपकी immunity को बहुत तेजी से बढ़ा देती है बहुत अच्छा कर रहेती है, बहुत मजबूत कर देती है अब एक बात आती है, बहुत से लोगों के दिमाग में होता है कि चोले की फली को खाने से गैस बन जाती है तो उसके लिए क्या करें तो चोले की फली से गैस ना बने उसके लिए आप इसको सौट पाउडर के साथ खा सकते हैं तो इस तरह से गर आप इसको खाएंगे तो आपको गैस भी नहीं बनेगी और यह सारे फायदे भी मिल जाएंगे तो दोस्तों ये थे चोले की फली के बहुत सारे फायदे जो मने आपको बताएं आज वीडियो आपको पसंद आया तो इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को इसका फायदा मिल सके अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी नमस्कार